sandeep rajpoot, आपका प्लस एजुकेटर, और आज हम सेशन को कंटिन्यू करेंगे। ओके, और ये सेशन आपका साइंस का था जिसका आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ चौथा सेशन, और उस पर हम बात करेंगे important science discussion via MCQ in fourth session. और <clears throat> ये इम्पोर्टेंट आपके लिए क्यों है इस पर चर्चा करेंगे, क्यों आपको प्लस पर होना चाहिए उस पर चर्चा करेंगे, और ये इतना मेजर फैक्टर क्यों होता है साइंस का टॉपिक। इन सारी चीज़ों पर चर्चा करने के बाद में फिर हम अपना क्विज स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और एमसीक्यू के थ्रू मैं आपको लेके चलूँगा, और ये एमसीक्यू इस तरीके के नहीं होंगे कि आपका मैंने क्वेश्चन दिया, आंसर दिया और आगे बढ़ गया। मैं डिस्कस करूंगा इसमें सारी चीज़ें उस टॉपिक से रिलेटेड, जितने भी ऑप्शन है उनसे रिलेटेड। तो आपका एक क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे और बाया फिगर मैं आपको समझाऊंगा किस तरीके से चीज़ वर्कआउट करती है। तो ये साइंस इम्पोर्टेंट क्यों है, और बिफोर प्रोसीडिंग ये चौथा सेशन है तो ऑलरेडी तीन सेशन आपके, सॉरी ये आपका पांचवा सेशन है, चार सेशन हम कंप्लीट कर चुके हैं, ये पांचवा सेशन है आपका। तो चार सेशन जो कंप्लीट हुए हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियोस को प्लीज देख लें, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। बेसिकली साइंस के जो आपके क्वेश्चन आते हैं सारे ही पोर्शन से आपके आएंगे, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, मैं आपका बायो हो गया, और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड पोर्शन। टेक्नो में आपका सारा आ जाता है, आपके स्पेस टेक्नोलॉजी आ जाती है, नैनो टेक्नोलॉजी आ जाती है, बायोटेक्नोलॉजी आ जाती है, साथ में आपके और भी जो पोर्शन है इससे रिलेटेड रोबोटिक्स या जो नई चीज़ें हुई हैं आपकी रिसेंट इन्वेंशन, वो सारा इसमें आपका इंक्लूड होता है। तो इस वजह से ये साइंस आपका काफ़ी इम्पोर्टेंट पोर्शन है और इसको आपको प्रॉपरली देखना है कि किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। एक मेजर पोर्शन है इसलिए क्योंकि लगभग अगर हम पीसीएस की बात करें तो 25 क्वेश्चंस आपको दिख जाएंगे। और भी कोई भी आपका एग्जाम है, आरओ, बीईओ या UPSSSC आप दे रहे हैं, तो सारे कोई भी एग्जाम है उसमें आपके इससे पोर्शन से एक अच्छा क्वांटिटी के क्वेश्चन आते हैं, 20 से 25। तो आपको मिस नहीं करना है सेशन को। सेशन को मैं स्टार्ट करता हूं, लेकिन before proceeding the next point, मैं अपने बारे में कुछ आपको बताऊंगा, unacademy प्लस के बारे में बताऊंगा, फिर स्टार्ट करेंगे। ओके, तो ये मेरा academically and civil experience and coaching experience है जो मैंने पढ़ाया है तो और पढ़ा है खुद से भी। तो मैं बीटेक एंड एमबीए हूँ, 10 इयर्स का मेरे को प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है। VIL में एज अ मैं एरिया मैनेजर वर्क किया हूँ। Along with that 10 years part time मैंने 4 इयर्स ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट को दिया है और उसमें बहुत सारे लोग मेरे पढ़ाए सिलेक्ट भी हैं इस समय। और ये मेरा खुद का सिविल एक्सपीरियंस है कि सिविल एग्जाम्स के का एक्सपीरियंस कि 2012-14 में मैंने UPPSC Mains दिया है, मल्टीपल टाइम UPPSC Mains दिया है 2013, 14, 15, 16 and 17। Along with that 3 times interview face किया है मैंने UPPSC का, और RO mains 2014 और 17 दोनों ही मैंने लिखे हैं। साथ में जब आयोग करवाता था लोअर PCS, तो लोअर PCS के 2013 और 15 के इंटरव्यू में मैं अपीयर हुआ। ये मेरी एक प्रोफाइल है। और इसके आगे ये जो कोर्स लेके आया हूँ, बेसिकली पहले आपको ये जानना होगा कि आपके लिए बेनिफिशियल है कि नहीं। तो मैंने अभी जैसे बताया कि साइंस एक इतना ब्रॉड टॉपिक है, क्वेश्चन आपके जो पूछते हैं वो बहुत ही बेसिक रहते हैं, लेकिन टॉपिक इतना ब्रॉड है और कि इससे quantity of number of questions काफ़ी आ जाते हैं आपके। अप्रॉक्स PCS की बात करूं तो हर एक एग्जाम में 20 से 25 क्वेश्चन के राउंड आपको मिलेंगे। और भी जो एग्जाम है BEO, जो जैसे कि प्लान है 16 अगस्त को, फिर उसके बाद RO plan है आपका, फिर PCS pre plan है। इन तीनों एग्जाम्स की अगर मैं बात करूं तो आपका एक ऑन एवरेज 20 के अराउंड आपको क्वेश्चन मिलेंगे। और वो हमारे फ्रेंड्स जो UPSSSC का दे रहे हैं एग्जाम, उनके लिए भी ये कोर्स बेनिफिशियल है, because मैंने इसमें जो क्वेश्चन का लेवल रखा है वो मॉडरेट रखा है, और मैं जो आपको पढ़ाऊंगा वो इस तरीके से होगा कि कोई भी क्वेश्चन होगा उसकी पूरे डिटेल में जाऊंगा। क्वेश्चन यानी कि आपका एक क्वेश्चन में आपके कम से कम 5 क्वेश्चन मैं तैयार कराऊंगा। वो इस तरीके से होगा कि जो वो एक क्वेश्चन होगा उसके कितने डायमेंशन हो सकते हैं, क्या क्या आपसे पूछा जा सकता है या क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन और बन सकते हैं, वो सारा मैं आपके साथ में डिटेल्स शेयर करूंगा। तो कोई भी आप एग्जाम दे रहे हैं इग्नोर ना करें, क्योंकि साइंस एक ऐसा टॉपिक है, इस लेक्चर को जरूर देखें, वीडियो लेक्चर को। ये एक ऐसा टॉपिक है कि जिससे आपके क्वेश्चन बनते हैं बिल्कुल बेसिक, लेकिन वो आपका बेसिक कॉन्सेप्ट अगर क्लियर होगा तभी आप लीड ले पाएंगे। और 20 question is a very very valuable for any examination.
आप इसमें अच्छे से, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप लीड ले सकते हैं अदर एस्पिरेंट्स के कंपेयर में। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट आगे चलने से पहले एक बार, अगर आप अभी तक प्लस ज्वाइन नहीं किए हैं तो क्यों ज्वाइन करना है प्लस को, क्यों unacademy एक बेटर प्लेटफॉर्म है, ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सारे लोगों की क्वेरी आती है कि भाई क्या डिफरेंस है, हम तो ज्वाइन कर सकते हैं ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट कोई। तो मैं उस पोर्शन पर जाने से पहले आपके साथ में एक बार ये चर्चा जरूर करना चाहूँगा कि ये unacademy आपका बेहतर क्यों है और unacademy में प्लस क्यों बेहतर है। बेसिकली इसमें दो कोर्स होते हैं unacademy में, आपका प्लस कोर्स यानी कि plus platform and special platform जो होता है ये just like a demo class होती है, जहां पर आप एजुकेटर से मिलते हैं, अपनी क्वेरी करते हैं, कुछ क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस कराते हैं, ये सभी के लिए फ्री है। लेकिन प्लस आपका प्लेटफॉर्म एक बहुत ही मिनिमल फीस लेता है, पेड प्लेटफॉर्म है, और आपकी स्टार्टिंग से जितने भी लेवल होते हैं, pre, then mains, then interview, सारे पर आपके साथ में रहता है टिल your final selection. सारी आपकी तैयारी होगी। जब आप प्री क्वालिफाई कर लेंगे तो मेंस के ऑप्शनल की आंसर राइटिंग से लेके पर्सनल गाइडेंस सारा मिलेगा आपको। जब अगर मेंस क्वालिफाई हो जाएगा तो आपको मॉक इंटरव्यू का मौका मिलेगा अनलिमिटेड टाइम्स टिल बहुत ही अनुभवी एजुकेटर्स से, till you got your final call. Okay, तो अभी ये डिफरेंट क्यों है चीज़ें, सिनेरियो एक ऑफलाइन इंस्टीट्यूट से ये प्लस प्लेटफॉर्म unacademy का क्यों डिफरेंट है, क्या बेनिफिट है, इसको जानने के बाद हम अपने सेशन को कंटिन्यू करेंगे। तो देखो, कोई भी आप ऑफलाइन दो तीन चीज़ों पर मैं बात करूंगा। पहला, कोई भी अगर आप ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करते हैं तो आपको वहाँ फैकल्टी मिलती है 4 से 5 एजुकेटर की, जो आपको पूरा कोर्स कंप्लीट कराते हैं, ठीक है। लेकिन प्लस में जब आप ज्वाइन करते हैं तो किसी भी कैटेगरी को उठा लें, 40 प्लस एजुकेटर वहाँ पर अवेलेबल रहेंगे आपकी प्रिपरेशन के लिए। मीन्स आप स्टक नहीं होते। मान लो आपने ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन की तो उसमें सिनेरियो क्या हुआ कि ये जो 4-5 एजुकेटर हैं आपको उनका टीचिंग स्टाइल बेहतर नहीं लगा या कंटेंट अच्छा नहीं लगा तो आप छोड़ नहीं सकते। बट यहाँ पर अगर आपको 40 प्लस एजुकेटर हैं जिनके परमानेंट कोई भी हम सब्जेक्ट ले लें, जैसे अभी मैं साइंस पढ़ा रहा हूँ, पॉलिटी ले लें, हिस्ट्री ले लें, व्हाटएवर जीएस सब्जेक्ट हैं आपके, सबके आपको एट अ टाइम कम से कम 4 से 5 कोर्स रनिंग मिल जाएंगे इस प्लेटफॉर्म पर। तो मान लो मैं साइंस पढ़ा रहा हूँ, आपको मेरा पढ़ाना पसंद नहीं आता, आप स्विच कर सकते हैं किसी दूसरे एजुकेटर के पास में, कोई रोक टोक नहीं है उसके लिए। और सेकंड बेनिफिट, तो ये देखो आपकी फैकल्टी में ये Unacademy 10 times greater educator quantity provide कराता है एजुकेटर की, फर्स्ट थिंग। सेकंड, मैं अगर बात करूं फी स्ट्रक्चर की, तो किसी भी ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट की नॉर्मल फी 40 से 50 या 60 हज़ार होती है एक साल की, और कोई और अच्छा इंस्टीट्यूट आप लेंगे तो 90 से 1.5 लाख तक ये चार्ज करते हैं। यही फीस अगर आप प्लस पर जाएंगे तो 12 मंथ की सिर्फ और सिर्फ है 7000, यानी कि कम से कम इससे हम कंपेयर करें तो 10 टाइम लेस, 10 गुना कम है। और ये 7000 से भी कम हो जाती है अगर आप यूज करते हैं किसी referral code किसी भी एजुकेटर का। जैसे कि ये मेरा अगर आप यूज करेंगे referral code sandeep rajpoot, तो ये आपका 10% discount होके फीस सिर्फ पड़ेगी 6300 रुपये। ओके, तो ये आप एक सिनेरियो देखें कि कितना कम, 10 time less fee structure and 10 time greater educator faculty. ये एक आपका दो बेनिफिट बहुत मेजर हैं। इसके अलावा कि अगर हम बात करें और क्या, ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है तो इसमें एक और बेनिफिट है कि अगर आप लाइव क्लास मिस कर देते हैं, मान लो आप बिजी हैं कहीं या कुछ और कर रहे हैं, लाइव क्लास मिस हो गई, तो आप रिकॉर्डेड सेशन बाद में भी देख सकते हैं, सेशन देख सकते हैं, वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, और आपका पीडीएफ हर एक वीडियो की जनरेट होती है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं इसमें। और ना केवल ज्वाइन करने के बाद, आप ज्वाइन करने के बाद इससे पहले जितना पढ़ाया गया है वो सारा डाउनलोड कर सकते हैं आपके रिवीजन के लिए। तो ये एक बेस्ट फैसिलिटी है। अगर आपका कभी कोई सेशन मिस होता है तो आपको परेशान नहीं होना, आप बाद में देख सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी बेहतर चीज़ें हैं जो unacademy आपको प्रोवाइड करता है। तो स्टिल, और अगर कोर्स का टाइमिंग भी आप देखें कि आपका 1 मंथ का भी आपको मिलता है, 3 मंथ का भी, 6 मंथ का भी, 12 मंथ का भी, 24 मंथ का, और इनकी जो भी फी स्ट्रक्चर है बहुत ही कम है और उसमें भी 10% discount होता है, कोई भी आप यूज करें। सेकंड, एक और आपको कंफ्यूजन ना रहे उसके लिए मैं बता देता हूं कि आप ये नहीं है कि मेरा referral code use करेंगे तो सिर्फ मेरे को देख पाएंगे, मेरे से पढ़ पाएंगे, आप उन सारे 40 प्लस एजुकेटर्स को देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे। ओके, चलो अभी मैं स्टार्ट करता हूं सेशन को और बातें हम करते चलेंगे साथ में, ठीक है। तो ये सारे हम क्वेश्चन कर चुके थे आपके। अभी हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर कि कहाँ से हमें चीज़ें देखना है, ये हम सारा आपके साथ में डिस्कस कर चुके हैं। अभी हम बात करेंगे आपके यहाँ से कि रेड लाइट सिग्नल, ये इसके पहले के आप जो लोग अभी तक सेशन नहीं देखे हैं, 4 सेशन हो चुके हैं और ये पूरा मैं लेके आया हूँ साइंस का, आपके 10 सेशन में डिवाइड है। तो ये 5वां सेशन है हमारा, ठीक है, 5th session है। तो जिन्होंने नहीं देखा है वो देख सकते हैं इसको फिर से। ओके, तो इसमें मैंने क्वेश्चन किया है, red light signal is used as a danger signal because red light is scattered least, this is comfortable for eyes, it produce least chemical reaction और it is a least absorbed in air. यानी कि रेड लाइट कम फैलती है, आंखों के लिए आरामदायक है, ये न्यूनतम रासायनिक प्रतिक्रिया उत्पन्न करती है और यह या फिर वह वायु में कम अवशोषित होती है। तो इसका देखो करेक्ट आंसर तो है आपका red light is scattered least, कम फैलती है। अब ये किस तरीके से होता है ये मैं अगर आपको बताऊं तो मैंने इससे पहले आपका एक स्पेक्ट्रम दृश्य प्रकाश का, चलिए यहीं पे मैं आपको बता देता हूँ, दृश्य प्रकाश का एक स्पेक्ट्रम बताया था विबग्योर करके। ये व्हाइट लाइट जब डिस्ट्रीब्यूट होती है कलर्स में तो इस तरीके से होती है, वायलेट, इंडिगो, ब्लू, ठीक है, green, yellow, orange and red. तो जब आप वायलेट से रेड की तरफ बढ़ते हैं तो आपकी वेवलेंथ बढ़ती है, ठीक है। और मैंने बताया था वायलेट से ये इंक्रीज होती है वेवलेंथ, वायलेट से जब रेड की तरफ बढ़ते हैं तो आपकी फ्रिक्वेंसी डिक्रीज होगी, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। सिमिलरली आपका एनर्जी लेवल जो होता है E is equal to HC by lambda, तो ये भी फ्रिक्वेंसी के अकॉर्डिंग डाउन होगा। यहाँ से नीचे विबग्योर मतलब वायलेट से रेड की तरफ बढ़ेंगे जब, एनर्जी भी डाउन होगा। इसी तरीके से आप एक और पॉइंट नोट कर सकते हैं, वो स्कैटरिंग लेवल, कौन सा कलर कितना स्कैटर्ड होगा, फैलेगा। तो जैसे जैसे तरंग दैर्ध्य बढ़ती है कलर उतना कम स्कैटर्ड होता है, ठीक है, यानी स्कैटर्ड लेवल भी डाउन होगा। यानी वायलेट जो कलर होगा ये आपका मैक्सिमम स्कैटर्ड होगा, फैलेगा। और रेड की अगर हम बात करेंगे तो रेड आपका लेस स्कैटर्ड होगा, इससे रिलेटेड ये चीजें थी, आपको भूलना नहीं है। इनसे जितना मैंने ये अभी आपको बताया है, इससे मल्टीपल टाइम क्वेश्चन पूछे गए हैं। फ्रिक्वेंसी में क्या चेंज होता है, वेवलेंथ में क्या चेंज होता है, कौन किसकी एनर्जी सबसे अधिक होती है, कौन लेस स्कैटर्ड होता है, कौन मैक्स स्कैटर्ड होता है, ये सारे आपके क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं मल्टीपल टाइम। तो that's one important one question, आपको भूलना नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सा रंग इंद्रधनुष के मध्य में देखा जाता है? Which one of the following colours is seen in the middle of a rainbow? Blue, green, red and yellow. देखो इसका भी मैंने आपको पूरा फंडा बताया है कि किस तरीके से, अभी लास्ट सेशन में मैंने बताया है कि how rainbow is form, ये आपका जानना पहले जरूरी है किस तरीके से रेनबो बनता है। तो मैंने इसमें बताया था कि तीन चीजें होती हैं, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन एंड डिस्पर्शन। तीन क्रियाएं होती हैं जिसके थ्रू रेनबो का निर्माण होता है। और ये वाटर ड्रॉपलेट्स जो होती हैं उसमें जब लाइट पड़ती है उसके थ्रू निर्माण होता है। अभी मैं अगर इसका फिगर दिखाना चाहूँ रेनबो का तो आप एक इस तरीके से देख सकते हैं। देखो अभी मैंने लास्ट सेशन में ही आपको बताया है, आपको अगर होगा ये देखो एक स्कैटरिंग का भी आप देख सकते हैं कि आपकी वायलेट सबसे ज्यादा मुड़ रही है, सबसे नीचे आता है, रेड सबसे ऊपर आता है। ये सारा हमने आपको बताया है, लेकिन एक बार आप रेनबो का फॉर्मेशन देखें। मैं रेनबो का फॉर्मेशन आपको बता देता हूँ, how rainbow is formed. ये मैंने आपको पहले सेशन में कराया था, फोर्थ वन सेशन में। तो ये देखो रिफ्रैक्शन की क्रिया होगी, रिफ्लेक्शन की होगी, और आगे जाके ये फिर रिफ्रैक्शन हुआ या और डिस्पर्सन के थ्रू आपको कलर शो होंगे। मैक्सिमम बेंडिंग किसकी है? वायलेट की। मिनिमम बेंडिंग किसकी है? रेड की। ओके, तो चलो अभी क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। इसको देखो आप, ये हमारा क्वेश्चन था कि मिडिल में कौन सा रंग शो होगा। तो सबसे नीचे, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे नीचे जो शो हो रहा है वायलेट, सबसे ऊपर कौन सा शो हो रहा है रेड, और मिडिल में कौन सा शो हो रहा है आपका ग्रीन। ओके, तो ये एक रेनबो का स्ट्रक्चर है और इस तरीके से रहता है। और ये वाले भी क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, सबसे नीचे कौन सा कलर है, सबसे ऊपर कौन सा कलर है, मिडिल में कौन सा है। तो ये आपका क्लियर हो गया कौन सा। नेक्स्ट देखो, टेलीविजन के रिमोट कंट्रोल में किस प्रकार के विद्युत चुम्बकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है? Means what type of electromagnetic radiation is used in the remote control of a television? Infrared, ultraviolet, visible और नन ऑफ these, यानी अवरक्त, परावैगनी, दृश्यमान और इनमें से कोई नहीं।
तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन रहा है एग्जाम में, खासकर UPSSSC type के एग्जाम में तो बहुत ही बार पूछा है। पहले PCS में भी पूछा जाता था, मैं भी ना पूछा जाए अब, लेकिन आपको याद रखना है ये इंफ्रारेड होता है जिसका यूज आप करते हैं रिमोट कंट्रोल में। और इस तरीके के जो भी आपके साइंस के ज़्यादातर क्वेश्चन होंगे वो पूछे जाते हैं जनरल साइंस से रिलेटेड, जो आप दैनिक चीज़ें करते हैं। अगर आप बहुत डीप में नहीं जाते हैं तो ये जनरल साइंस के ही क्वेश्चन होते हैं कि भाई आपको गर्मी लग रही है तो पंखा चलाते हैं तो अच्छा क्यों लगता है, वाष्पन की दर तेज हो जाती है, ये सारे मैंने कराए हैं। एग में आपका बॉइल्ड एग में कितनी कैलोरी जनरेट करता है, ये सारी अभी मैंने बताए हैं। तो जिन्होंने नहीं देखा है वो अभी एक बार लेक्चर को पुराने देख जरूर लें, उनका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। और मैं फिर आपको याद दिला दे रहा हूँ, हर एक स्लाइड में मेंशन है प्लस का referral code, जिससे आपको मिलेगा 10% ऑफ। कोई भी क्वेरी आपको करनी है, कोई भी डाउट है प्लस के रिगार्डिंग, तो आप इस पर संपर्क कर सकते हैं, नंबर पर फ्रीली कॉल करें। और ये टीजी की लिंक है टेलीग्राम की, इस पर आप आके कुछ भी पूछना चाहते हैं स्टडी मटेरियल से रिगार्डिंग, मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। चलो नेक्स्ट पे देखते हैं। जब एक तरंग को किसी वस्तु द्वारा इंटरसेप्ट किया जाता है तो किरणें बाधा उत्पन्न करने वाले कण के चारों ओर मुड़ जाती हैं। इस घटना को किस रूप में जाना जाता है? When a wave is intercepted by an article, the rays bend around the obstacle particle. The phenomena is known as interference यानी कि व्यतिकरण, डिफ्रैक्शन यानी विवर्तन, पोलराइजेशन यानी ध्रुवीकरण, या TIR total internal reflection. देखो इन सारी घटनाओं को मैं आपके साथ में शेयर कर चुका हूं। इसका करेक्ट आंसर है आपका डिफ्रैक्शन, विवर्तन, ठीक है। लेकिन ये व्यतिकरण क्या होता है, ध्रुवीकरण क्या होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है, ये सारे पे हम चर्चा कर चुके हैं। तो मैं अभी आपको सिर्फ इसके फिगर दिखाऊंगा कि किस तरीके से ये वर्कआउट करता है। Let's see, this is called the diffraction of a wave when an obstacle reside in his way, how it works. Wave देखो, wave impinges on a narrow slit, ये एक इसके रास्ते में एक स्लिट रख दी गई है, ये वेव्स इस तरीके से आ रही हैं, तो यही जो घटना है कि वेव इस तरीके से डाइवर्ट हो जाएंगी, बेंड हो जाएंगी इस ऑब्स्टिकल के अराउंड, यही आपका कहलाता है डिफ्रैक्शन। और इसको देखें आप इंटरफेरेंस। इंटरफेरेंस क्या है? दो वेव्स हैं आपकी, ठीक है। अगर दो वेव्स हैं, वन वेव्स एंड टू, तो क्या होता है जब ये दो वेव्स आपकी मान लो इस तरीके से जा रही हैं, तो क्या होगा अगर ये आपस में मिलेंगी? तो इससे दो चीजें होती हैं, या तो आपका कंस्ट्रक्टिव होता है ये चीजें, या होती है डिस्ट्रक्टिव।
यानी कि या तो फॉर्मेशन होगा एक बड़े एम्पलीट्यूड की वेव का, या वो वेव कम हो जाएगा उसका एम्पलीट्यूड, ठीक है। तो देखो इस तरीके से ये इंटरफेरेंस हुआ, एक यहाँ से निकली है वेव, ये हो रहा है इंटरफेरेंस। कहाँ हुआ? जब ये दोनों वेव एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ये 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 सारा इंटरफेरेंस की क्रिया है। तो अगर एम्पलीट्यूड इसका बढ़ जाता है रिजल्टिंग वेव्स का, तो वो कहलाता है आपका कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, अदरवाइज कहलाएगा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अभी इसकी कुछ कंडीशन दी हुई है। अगर ब्रॉड है, ये जो गैप है या ऑब्स्टिकल ब्रॉड है, तो इस तरीके का वेव फॉर्मेशन होगा बैरियर। अगर बैरियर वेव्स की लंबाई जो है उससे छोटा है तो इस तरीके का वेव फॉर्मेशन होगा। ये सारा आपका डिफ्रैक्शन ऑफ वेव्स का फिगर था। एक और दिखाता हूं आपको, जो अभी मैंने बताया इंटरफेरेंस से रिलेटेड, ठीक है। दो चीजें मैंने बताई, इंटरफेरेंस यानी कि व्यतिकरण से रिलेटेड दो चीजें आपको मैंने अभी डिस्क्राइब की, कंस्ट्रक्टिव एंड डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ये दो टाइप होते हैं। अभी देखो ये स्लेट है, यहाँ से ये नॉर्मल वेव आ रही थी आपकी, इसके बाद में ये इस तरीके से अपना जा रही है, ये वेव फर्स्ट वेव मान लो आप, इसको सेकंड मान लो। अब अगर ये देखो कंस्ट्रक्टिव कहाँ हो रही है, जब इनके दोनों पॉइंट मिल जा रहे हैं सेम पर। अगर ये कुछ इस तरीके से होगी तो ये कंस्ट्रक्टिव आपका बनाया, लेकिन अगर वेव ऐसे जा रही है और जस्ट अपोजिट वाला पोर्शन मिल रहा है उसको इस तरीके से, तो क्या होगा इनका डिस्ट्रक्टिव। ओके, तो ये देखो इसका साथ में कंस्ट्रक्टिव वाला इन्होंने बताया पोर्शन जहाँ ये है, और जहाँ ये ब्लैंक हो गया है या कमजोर पड़ गई हैं वेव्स, वो आपका इन्होंने बताया डिस्ट्रक्टिव। एक और देखें, उसी में एक घटना का मेंशन था आपका पोलराइजेशन, ध्रुवीकरण, ये भी आपका मेंशन था क्वेश्चन में एक विकल्प में, तो इसको भी समझें क्या होता है। ये भी एक फिनोमिना होता है लाइट का, इसको हिंदी में बोलते हैं ध्रुवीकरण। क्या होता है ये फिनोमिना? देखो लाइट वेव्स है ये आपकी अनपोलराइज्ड, ओके, ये अनपोलराइज्ड लाइट वेव है, डिफरेंट प्लेन्स में ये ट्रेवल कर रही है। एक प्लेन ये हो गया, इस तरीके से आप देखेंगे जो थ्री डायमेंशनल है तो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा आपको। देखो इस तरीके से ये मूव कर रही है, लेकिन एक हमने पोलराइज फिल्म इसके बीच में लगा दी तो इसका जो रिजल्ट वेव आया वो एक सिंक हो गया, एक सिंगल प्लेन में काम कर रही है ये, ठीक है। तो पोलराइज्ड वेव क्या होगी, सिंगल प्लेन में जब वेव ट्रेवल करेगी।
ठीक है, ओके, ये आपकी नॉन पोलराइज्ड वेव है। तो तीनों ऑप्शन के बारे में बताया आपको, interference, polarization and diffraction. Now go to the next question. Tubelight किससे भरा जाता है? Tubelight is filled with sodium vapour, argon gas at a low pressure, mercury vapour at a low pressure, mercuric oxide and argon gas. तो देखो इसका करेक्ट आंसर तो होगा आपका डी वाला, mercuric oxide with argon gas. तो इसमें मर्क्यूरिक ऑक्साइड भरी जाती है और ऑर्गन गैस की जगह और निष्क्रिय गैस आप डाल सकते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन नॉर्मली जो यूज करते हैं वो मर्क्यूरिक ऑक्साइड और ऑर्गन गैस का ही प्रयोग किया जाता है। और ये आपका मल्टीपल टाइम आस्क क्वेश्चन है, तो कंफ्यूज ना हो, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर जो है वो आपका यही है, mercuric oxide and argon gas. Next देखें, तारे का रंग एक इसके का एक संकेत है। The colour of the star is an indication of its distance from earth, पृथ्वी से दूरी, टेम्परेचर, ल्यूमिनोसिटी, चमक उसकी, या डिस्टेंस फ्रॉम the सन। तो देखो इसका करेक्ट आंसर आपका सभी को पता होगा कि तापमान होता है, लेकिन इनसे रिलेटेड मैंने बोला कि सेशन इसीलिए इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि मैं इससे रिलेटेड और सारे फैक्ट आपको बताऊंगा जो आपके हेल्पफुल होंगे आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो देखो ये एक पिक्चर मैंने आपके सामने रखी है, ये है आपका किस तरीके से तारे का जो आप रंग देखते हैं, स्टार कलर देखते हैं, वो किस तरीके से टेम्परेचर पर डिपेंड है। रंग की बात करें तो ये टेम्परेचर से रिलेटेड है, फर्स्ट थिंग। अब टेम्परेचर में भी आपको अलग अलग तरह के तारे चमकते हुए दिखाई देंगे, तो उसका एक स्केल है कि इतना टेम्परेचर अगर स्टार की सतह का होगा तो उसका कलर इस तरीके का होगा, येलो होगा, व्हाइट होगा, ब्लू होगा, किस तरीके के का होगा। तो ये मैंने एक जो फिगर नोट किया है आपका, ये आपका है फ्रॉम हॉटेस्ट टू कूलेस्ट, यानी कि आपका सबसे गर्म जो तारा होगा वो ब्लू कलर का दिखाई देगा, ये आपका होगा सबसे गर्म। अभी मैं टेम्परेचर भी शो करूंगा आपको, एक और स्केल दिखाऊंगा, ठीक है। ये सबसे गर्म होगा और रेड ये सबसे कम गर्म होगा। तो अगर कोई आपको लाल कलर का चमकता हुआ तारा दिखाई दे तो वो सबसे कम है, और ब्लू कलर का दिखाई दे तो उसका टेम्परेचर सबसे अधिक है। अब इसकी इस तरीके से चलते हैं, blue blue white white, yellow white yellow and red orange then red. ये आपका एक डेफिनेशन है। अभी एक और मैं फिगर दिखाता हूं आपको जिसको बोलते हैं मॉर्गन कीनन स्पेक्ट्रल क्लासिफिकेशन। आपसे ये आने वाले समय में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फर्स्ट क्वेश्चन यही है आपका कि मॉर्गन कीनन किसके लिए यूज किया जाता है क्लासिफिकेशन, और then आपसे पूछा जा सकता है कि किस तरीके के कलर, ऐसे भी सिंपल दे सकते हैं कि ब्लू कलर के तारे के तापमान का रेंज क्या है, तो ये आपका 30,000 से 60,000 केल्विन उसकी सतह का टेम्परेचर होता है और इसको क्लासिफाइड करते हैं ओ क्लास में। Then class है आपकी बी, बी क्लास के जो तारे होंगे उनका भी ब्लूइश व्हाइट हो जाएगा कलर, इसको आप कह सकते हैं ब्लूइश व्हाइट। लास्ट में स्लाइड में जैसे मैंने आपको शो किया लाइक this bluish white. इसका टेम्परेचर जो है वो 10,000 से लेके आपका 30,000 केल्विन तक रहेगा। Then जो आपका व्हाइट वाला आता है वो 7500 से 10,000 तक। ये कैटेगराइज है ए स्केल में, ये बी में, ये ओ में। Then F category में जो कैटेगराइज है वो 6000 से 7500 केल्विन वाले येलोइश वाइट, वाइट में yellowish white. Then G category में आते हैं 5000 से 6000 वाले येलो लाइक the सन, ये आएंगे, इनका टेम्परेचर होगा 6000 केल्विन इनकी सतह का। इसके बाद में के कैटेगराइज जिनको करते हैं वो आते हैं 3500 से 5000 और इनका कलर होगा ऑरेंज। Then last one वाले की बात करें एम कैटेगरी में 2000 से 3500 और इनका कलर होगा आपका रेड। तो ये एक क्लासिफिकेशन था, आपको आने वाले एग्जाम के ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। आपको कलर देगा किसी का कि तारे का कलर ये है स्टार का और इसका टेम्परेचर अप्रॉक्स कितना होगा, तो आपको ये याद रखना है। सेकंड थर्ड क्वेश्चन बन सकता है कि किस क्लास में क्लासिफाइड किया गया है। जैसे आपको व्हाइट वाला बोला जाएगा कि किस क्लास में क्लासिफाइड किया गया है, तो ये एफ क्लास में है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, ध्वनि के रूप में यात्रा करता है। Sound travels in the form of transverse wave, longitudinal waves, stationary waves और नन ऑफ the above. तो उसका <clears throat> correct answer जो है वो तो आपका अनुप्रस्थ तरंग है, ठीक है, सॉरी अनुदैर्ध्य तरंग है। और ये किस तरीके से वर्कआउट करता है एक मैं फिगर दिखाता हूं आपको, उस हिसाब से आप देखें। देखो लाइक that, ठीक है। और एक और डिवीजन है, ये काफी इंटरेस्टिंग है, इसको भी आप एक बार देख लें कि देखो जो साउंड वेव है उनको तीन कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है, infrasound, ultrasound and audible frequency. तो ये 16 की जगह थोड़ा सा चेंज कर लें, ये 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक की जो फ्रिक्वेंसी होती है वो हम लोग सुन पाते हैं। इससे ज़्यादा वाली होती है वो अल्ट्रासाउंड वेव्स कहलाती हैं, लाइक डॉल्फिन, चमगादड़, ये सुनते हैं, ये आपका ह्यूमन का आ गया। और इससे पहले वाली 0 से 20 हर्ट्ज जो हम नहीं सुन सकते, इंफ्रासाउंड और अल्ट्रासाउंड को हम नहीं सुन सकते। तो ये 0 से 20 वाली आपकी कहलाती हैं, जैसे ये जानवर वगैरह सुनते हैं, बिल्ली वगैरह। एक और देख लें इसी तरीके से ट्रांसवर्स वेव चलती कैसे है और लॉन्गिट्यूडनल वेव चलती कैसे है। तो ट्रांसवर्स वेव का जो डायरेक्शन रहेगा, वेव के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर इनका मूवमेंट होगा, लाइक this. Wave ऐसे चलेगी और वेव की डायरेक्शन होगी ये, ठीक है। तो इसमें जो वर्ड आते हैं, क्रिस्ट आता है, थ्रूज आता है, यानी कि गर्त बोलते हैं इसको, ये आपका एम्पलीट्यूड कहलाता है, आयाम, ठीक है। और एक श्रृंग से लेके, क्रिस्ट को बोलते हैं श्रृंग हिंदी में, इसको बोलते हैं गर्त हिंदी में। तो एक श्रृंग से लेके दूसरे श्रृंग की ये जो दूरी है ये आपकी कहलाती है वेवलेंथ, तरंग दैर्ध्य, ठीक है। और ये कंप्लीट साइकिल कहलाएगी एक आपकी, यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये आपका कहलाएगा एम्पलीट्यूड यानी कि आयाम। ओके, इसको भी देखें, देखो दोनों ही बता दी, लॉन्गिट्यूडनल वेव और transverse wave. Longitudinal wave like this, compression rarefaction, compression rarefaction, मतलब तरंग की दिशा में ही चीजें हो रही हैं। ये तरंग की डायरेक्शन की लॉन्गिट्यूडनल अनुप्रस्थ तरंग है, मतलब परपेंडिकुलर मूवमेंट, ठीक है। <clears throat> एक चीज और आपसे पूछता है, उसको भी आप देख लें, फिर सेशन को क्लोज करते हैं। स्पीड, ध्वनि की स्पीड अलग अलग सिनेरियो में, तो देखो आपका सबसे पॉपुलर 331 मीटर पर सेकेंड एयर में, लेकिन अगर एयर का टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो टेम्परेचर बढ़ने के साथ में ध्वनि की स्पीड इंक्रीज हो जाती है। फिर आपका लिक्विड में बात की है, लिक्विड में आपका chloroform, mercury, ethanol, water, water वाला इंपॉर्टेंट है, वाटर वाला याद रख सकते हैं। सॉलिड में आप देखें स्टील में इसकी सर्वाधिक हो गई, फिर इसके बाद ग्लास है, यहाँ कॉपर है, यहाँ लेड है। तो इसकी जो स्पीड की अगर हम ध्वनि की बात करें तो एयर में सबसे कम और सॉलिड में सबसे अधिक होती है, ठीक है। यानी कि एयर से आप लिक्विड, लिक्विड से सॉलिड, स्पीड बढ़ती हुई जाती है, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, तो एक और लास्ट वन क्वेश्चन, किस स्तर के ऊपर ध्वनि की खतरनाक ध्वनि प्रदूषण माना जाता है? तो ये आपका करेक्ट आंसर है 80 dB। 80 dB के ऊपर का ध्वनि का स्तर एक खतरनाक, आपके कानों के लिए खतरनाक हो सकता है, ये माना जाता है। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में अभी क्वेश्चन बाकी थे लेकिन हम आगे करेंगे, सेशन को अभी समाप्त करते हैं। और ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, फॉर एनी क्वेरी और doubts you can call me on that. और नेक्स्ट सेशन, छठवें सेशन में हम जल्दी ही मिलेंगे। ये प्लस का मेरा referral code है, इसका यूज करके आप 10% ऑफ पा सकते हैं। और ये टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, इस पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, study material and further discussion. तो okay friends, have a good day, फिर मिलते हैं।